वेलकम दोस्तों, वेलकम इन आवर यूट्यूब चैनल, आज की इस वीडियो में हम एक आपको घरेलून्स का बताने वाले हैं, जो आपके छोटे लिंक को लंबा कर देगा, और आपकी सुकुड़े हुए लिंक के अंदर जान पैदा कर देगा, दोस्तों आज कल बहुत सारे queries मेरे पास आ रही है, phone number के जरीए से, whatsapp पे लोग contact करते हैं, बता कहते हैं कि सर हमें कोई ऐसा घरेलून उसका बताईए, जो हमारी जो बच्पन की गलतिया है, या किसी भी वज़ा से जो सुकुड़ा हुआ link है, वो थोड़ा सा tight हो जाए और वो लंबा हो जाए, तो इसकी हम एक आपको घरेलू remedy बताने वाले हैं, इससे पहले कि हम remedy को शुरू करें, आपसे तरखास है कि आप अगर चैनल पर नए हैं, तो वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकोन को भी दबा लें, जिससे आने वाली हर एक नई अपडेट आप तक easily पहुछते रहें, दोस्तो, लिंग का छोटा होना कोई बुरी बात नहीं है, लेकिन अगर लिंग इतना छोटा है कि आप खुद satisfy हो पा रहे हैं और ना ही अपनी female partner को satisfy कर पा रहे हैं, तो ये कही ना कहीं इंसान की दिल के अंदर एक शर्मनाक बात पैता करते हैं, जिसकी वज़ा से लोग अ तरह की कोई विदिक्कत है, और आगर आप मेरे साथ directly call अगर अपनी किसी problem को share करना चाहते हैं, या उसको solution चाहते हैं, तो मेरा number आपको वीडियो पर मिल जाएगा, आप कभी भी WhatsApp करके या call करके मेरे से बात कर सकते हैं, और मैं बिल्कुर संतोश जनक आप से बात करूँग और तीसरा हमें इस्तमाल करना है गोले का तेल का, अब हमें इस नुस्के को कैसे बनाना है वो आपको दिखा दे, इस नुस्के को बनाने के लिए हमें एक mortar पैसल की जरुवत होगी और आप सिल्बट्टे का भी इस्तमाल कर सकते हैं इसकी जग़ा, तो सबसे पहले कम से कम ह थोड़ी soft long ले लेते हैं और खास्तोर से धियार नखे हैं कि हम एक ऐसी long का chain करेंगे जिसके ऊपर की ये फूल साथ में तो आप देख सकते हैं ये तीनों long मैंने ऐसी ही ली हैं जिसके अंदर फूल भी साथ में हैं और इसके पीछे का shaft भी साथ में हैं अब इसको हम grind कर ले हैं तो यह आप देख सकते हैं कि इनको हमने अच्छे से grind कर लिया है अब हमें साथ में क्या इस्तमाल करना है एक यह लासून है दोस्तों और इस लासून को हम अच्छे से तोड़ लेते हैं तो आप देख सकते हैं कि हमने इसका चिलका उतार लिया है अब इसको इसके अंदर डाल देते हैं और इसको भी क्रेश्ट कर लेते हैं इस की लासून है फिर गीना है यह देखें दोस्तों यह एक हमारा मिश्ट बि corresponds है इस मिश्ट के अंदर हमें कम से कम एक चम्मच ओलिव आईल या एक चम्मकर कॉकोनट और प्रशं मिला लेना है जा आप देख सकते हैं कि यह पेराशूट पूस डूंट है Taiwanese हमने लिया है यह आपट हम इसको अमने खोल लिया और यह हम इसके अंदर हम꺼ी कर दाल लने अ तक्रीबर एक चमच हमने कोकरनट वाइलिस के अंदर डाल लिया है और आप हम इसको अच्छे से मिला लेते हैं तो यह मिश्रण हमारा दोस्तों तयार हो गया है इस मिश्रण को हम पूरे एक दिन कम से कम हलकी धूप के अंदर रख देते हैं जिससे कि इसका जो तेल है रहू बाकी रहता है इस मिश्रण को हम एक दिन के लिए कपड़ा ढखकर धूप के अंदर रख देते हैं इसकी जब हम मसाज करेंगे तो रात में सोने से पहले कम से कम पांच मिनट अपने हलकी हाथों से अपने पीनिस के उपर मसाज करें दोस्तों इसके साथ साथ आप अगर सर्दियों में इस नुष्के का इस्तमाल करते हैं तो आपको एक कली रोजाना छील कर इसकी लासुन की एक कली रोजाना छील कर मुँमें चबा कर सुबा उठने के फोरण बाद आपको इस्तमाल करनी है इससे एक हफते के अंदर आपकी अगर आपको लगता है ये सारे घरेलू उसके इस्तमाल आपने कर लिए है और आपको कोई भी रिजल्ट नहीं आ रहा है तो मैं आपको एक ऐसा ओईल बताने वाला हूँ जो ओईल हर तरह की प्रावलम के लिए बहुत ही special solution इसके सारे दूसरा उसका मैं आपको बता देता हूँ दोस्तो जिन लोगों को लगता है कि उनका पीनिस बहुत ही जादा चोटा है और जल्दी से उसमें इरेक्शन नहीं आता है यानि टाइट नहीं होता है और घरेलू हर मार्कीट के अंदर एक बहुत अच्छा ओयल जो कि लिंग लॉंग के नाम से अवलेबल है यह लिंग लॉंग के नाम से मार्कीट के अंदर अवलेबल है डेस्क्रिप्शन में इसका लिंक आपको मिल जाएगा आई बटन में भी मिल जाएगा मेरा परसनल नंबर आपको वी साथ जानवरों से और साथ प्राकर्तिक जड़ी बूटियों से हमने लेकर बनाया है इसको खास सोर से ये लिंग को लंबा करने मोटा करने और लिंग में हार्डनेस पैदा करने के लिए ऑईल है तो जिन लोगों का लिंग जादा चोटा है जल्दी रिजल्ट चाहते हैं पर् ही मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए नुसके के साथ तब तक के लिए इजाज़त दीजिए थैंक यू सो मच